Hello, good evening everybody. My name is Shubham Jagdish and welcome back to the channel. तो जैसा कि मैंने आपको ये बताया था कि पिछली क्लास में मैंने कंप्लीट कराया है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, आज की क्लास में हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं इंटरेस्ट ऑन लोन। ये ट्रिकी टॉपिक है और ये बच्चों को काफी बार पेपर में फंसाने के लिए दिया जाता है। तो इंटरेस्ट ऑन लोन आज का वीडियो अगर आपने पूरा देख लिया है तो कोई भी क्वेश्चन आ जाए आपका 110% चांसेस हैं कि आपका क्वेश्चन बिल्कुल सही निकलेगा। ठीक है। अच्छा, अगर आपने इसके पहले के वीडियोस नहीं देखे हैं तो आई बटन पे क्लिक करके प्लेलिस्ट आप चेक कर सकते हैं, उसमें सारे वीडियोस मैं लाइन बाय लाइन अपलोड करता जा रहा हूं। मैंने आपको बताया है जैसे ही मैं एक चैप्टर कंप्लीट करूंगा उसके बाद मैं उसके ऊपर एक टेस्ट भी ऑर्गेनाइज करूंगा, जिसको आप देखने के बाद वो पैन इंडिया लेवल पर अपने आप को चेक कर सकते हैं कि कितने नंबर आप स्कोर कर रहे होंगे। इसके लिए टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और अगर आपको कहीं से ये लगता है कि मेरे साथ लाइव तैयारी करनी है फॉर ISC बोर्ड, तो उसके लिए भी SPARTANS is a course for you, link description में है, जाकर फटाफट से एनरोल कर सकते हो for every day classes live with exclusive notes 5 बजे से लेकर 6:30 बजे के बीच में मंडे टू फ्राइडे। खैर आगे बढ़ते हैं आज की क्लास में और बात करने जा रहे हैं हम लोग इंटरेस्ट ऑन लोन की। इंटरेस्ट ऑन लोन का पहला केस क्या है भाई? देख, पहला केस क्या है? पहला केस है जब पार्टनर ने लोन दिया है फर्म को, interest on loan to the firm. पहला केस हम लोग ये करने जा रहे हैं जब पार्टनर ने लोन दिया हुआ है फर्म को। मैं ये देखो, ये पार्टनर है, ठीक है ना, ये एक पार्टनर है और लेट्स से, लेट्स से ये एक फर्म है। अब इस पार्टनर ने लोन दिया है फर्म को, ये लोन दिया है, लोन गिवन। तो बताओ इस, इस लो, ये जो लोन है, ये जो फर्म को लोन मिला है, इस लोन पर फर्म इंटरेस्ट पे करेगी, इंटरेस्ट पे करेगी। सो ये जो इंटरेस्ट पे कर रही है ये फर्म के लिए एक तरह का एक्सपेंस है, ठीक है ना, ये चार्ज है, एक्सपेंस है, इसलिए इसका treatment P and L account में किया जाता है, पहला ट्रीटमेंट। और दूसरा ट्रीटमेंट लोन अकाउंट के अंदर किया जा रहा होगा। पहला केस समझ में आ रहा है क्या बताया मैंने आपको? ये वो केस है जब पार्टनर ने लोन फर्म को दिया है। एक और केस अभी हम लोग आगे पढ़ेंगे जब पार्टनर लोन लेता है फर्म से, ठीक है ना। तो ये वाले केस में क्या है, जब पार्टनर ने लोन दिया हुआ है फर्म को तो फर्म के लिए ये लाइबिलिटी है और इस लाइबिलिटी पर फर्म इंटरेस्ट पे करती है। इंटरेस्ट पे करेगी तो पी एंड एल अकाउंट की डेबिट साइड पर उसको लिखेंगे because it is an expense for the business. चलो इसके ऊपर एक केस लिया है मैंने और वो केस लेकर आपको समझाते हैं सो दैट आपके लिए ये सारी चीजें आसान हो जाएं। तो चलो लाइन बाय लाइन हम लोग एक क्वेश्चन करने जा रहे हैं। इसके तीन केसेस हैं, तीनों केसेस कर लेंगे तो आपको इंटरेस्ट ऑन लोन ये वाला केस में कभी दिक्कत नहीं आएगी। भाई देखो एक्स और वाई लेट्स से दो पार्टनर्स हैं, इनके बीच में रेशियो है वन इज टू टू का। एक्स की कैपिटल है 4 लाख और वाई की कैपिटल है 6 लाख रुपए। क्वेश्चन में लिखा है on October 1 2018 X and Y granted loans of 1 lakh and 60,000। मतलब 1 अक्टूबर 2018 को एक्स और वाई दोनों ने फर्म को लोन दिया हुआ है एक लाख रुपए का और सिक्सटी थाउजेंड रुपीज का। अब इसके ऊपर हमें क्या करना है, इंटरेस्ट ऑन लोन लगाना है। इंटरेस्ट ऑन लोन कैसे चार्ज करेंगे, इंटरेस्ट ऑन लोन का कुछ रेट भी दे रखा है। आओ भाई, अगर, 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 हाँ चलो ये एक केस भी तुम्हारे सामने आ जाएगा। इंटरेस्ट ऑन लोन का कोई रेट नहीं दे रखा, तो interest on loan as per partnership deed is silent, तो होता है सिक्स परसेंट पर एनम का। याद करो, इनकेस अगर क्वेश्चन में इंटरेस्ट ऑन लोन नहीं दे रखा है तो इस वाले केस में इंटरेस्ट ऑन लोन किस रेट पर आएगा, सिक्स परसेंट पर एनम। ये मैंने क्लास वन में सिखाया था when there were rules uh, which are, which were applicable in absence of partnership deed. अच्छा, हमने बताया प्रॉफिट दे रखा है हमने, हम लोगों को बारह हजार रुपए, तो ये बना रहे हैं हम लोग P and L account, profit and loss account. Debit side है और ये है हमारी क्रेडिट साइड, और प्रॉफिट हमको दे रखा है बाय प्रॉफिट। ये प्रॉफिट कितना दे रखा है, ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज का। अब अपन लोग क्या करेंगे, इंटरेस्ट ऑन लोन निकालेंगे। भाई देख, एक्स ने कितने का लोन दे रखा है, एक्स ने लोन दे रखा है वन लाख रुपीस का। कब दे रखा है, अक्टूबर वन टू थाउजेंड एटीन। तो कितने महीने के लिए चार्ज होगा इंटरेस्ट, सिक्स मंथ के लिए और छह परसेंट। अब किसी बच्चे को लगता है छह महीने के लिए हम लोग कैसे कैलकुलेट कर रहे हैं, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी एंड मार्च, छह महीनों के लिए कैलकुलेशन होने जा रही है। तो यहां से कितना आएगा जरा कैलकुलेट कर लेते हैं। ये आ गया टू, ये फिर आ गया थ्री, तो three one two three, three thousand rupees का इंटरेस्ट ऑन लोन आ गया है एक्स का। सिमिलरली आप कैलकुलेट कर लोगे वाई का भी, तो चलो भाई वाई का भी कैलकुलेट कर लेते हैं अपन लोग। वाई ने लोन कितने का दिया है, सिक्सटी थाउजेंड रुपीस का, अक्टूबर को ही दिया है, तो सिक्स बाई ट्वेल्व और रेट कितना है छह परसेंट। ठीक है ना भाई, चलो कैलकुलेट कर लेते हैं ये भी। Two three double zero, eighteen hundred rupees का इनका इंटरेस्ट ऑन लोन आ जाएगा। इसका ट्रीटमेंट कहां पे करेंगे, पीएल की डेबिट साइड पर लिखा जाता है। क्यों लिखा जा रहा है ये तुमको समझ में आना चाहिए, because interest on loan paid by the partner, sorry paid by the firm will be treated as charge, compulsory obligatory payment होता है। तो यहां लिखेंगे हम लोग टू इंटरेस्ट ऑन लोन, ठीक है ना। किसको दिया गया, एक्स को दिया गया थ्री थाउजेंड, वाई को दिया गया एटीन हंड्रेड। यहां तक तो बात समझ में आ गई ना। हमारे को प्रॉफिट कितना दे रखा था, हमारे को प्रॉफिट दे रखा था ट्वेल्व थाउजेंड। लगाते हैं टोटल, निकालते हैं बैलेंस। सो ट्वेल्व थाउजेंड दिया हुआ था प्रॉफिट, ट्वेल्व थाउजेंड में से अपन लोग थर्टी, ये थ्री थाउजेंड प्लस एटीन हंड्रेड मतलब फोर्टी एट हंड्रेड माइनस कर देंगे तो आंसर बचेगा सेवेंटी टू हंड्रेड। तो यहां लिखेंगे to profit transfer to seventy two hundred, और ये सेवेंटी टू हंड्रेड किस रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा, ए और बी के बीच पे वन इज टू टू के रेशियो में इसको डिस्ट्रीब्यूट करना है। वन इज टू टू में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे क्या, यहां पर डिस्ट्रीब्यूट कर दें क्या? नहीं, यहां पर डिस्ट्रीब्यूट नहीं करेंगे। यहां पर डिस्ट्रीब्यूट क्यों नहीं कर रहे, ये ब्लंडर मत करना। ये प्रॉफिट ट्रांसफर किया जाएगा P and L appropriation account के अंदर। कहां पर ट्रांसफर करेंगे? पी एंड एल एप्रोप्रिएशन के अंदर। तो यहां लिखेंगे to profit transfer to P and L appropriation account. ये ब्लंडर है जो बच्चे बहुत सारे कर देते हैं, प्रॉफिट का डिस्ट्रीब्यूशन पीएल में नहीं करके पीएल एप्रोप्रिएशन अकाउंट हम लोग बना रहे हैं तो वहां पर डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे। चलो पीएल एप्रोप्रिएशन भी बना के दिखा देता हूं। ये है P and L appropriation, profit आ गया तो यहां लिखेंगे बाय प्रॉफिट एंड लॉस और यहां पर लिखेंगे 7200 और अब इसको यहां पर डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे किस रेशियो में, वन इस टू टू में। तो चलो डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, टू प्रॉफिट ट्रांसफर टू, दो पार्टनर कौन है, एक्स और वाई। डिस्ट्रीब्यूट करते हैं 7200 को तो कितना आएगा 2400 एंड 4800। ये बात ध्यान रखना बच्चा पार्टी, इस तरह का क्वेश्चन एमसीक्यू के फॉर्म में पूछा जा सकता है कि प्रॉफिट को हम पार्टनर्स में किस अकाउंट में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, पीएल में कि पीएल एप्रोप्रिएशन में। जर्नल के चार ऑप्शन आ जाएंगे, तुमको एक टिक करना होगा तो वहां पर लफड़े में पड़ जाओगे तुम पक्के से। तो इंटरेस्ट ऑन लोन का केस नंबर ए हमने किया है। अब बढ़ते हैं केस नंबर बी की तरफ। अगर आपको कहीं से भी कुछ भी कंफ्यूजन है तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, आपको फर्दर आने वाली चीजों के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती रहेगी वहां पर, ठीक है। खैर आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं and next is case number B. Same question है लेकिन यहां पर प्रॉफिट दे रखा है इस बार 3000 रुपीज। क्या करें, केवल प्रॉफिट दे रखा है 3000। आओ हमको पता है कि इंटरेस्ट ऑन लोन कहां पर आता है, पी एंड एल अकाउंट में। यहां पर प्रॉफिट दे रखा है बाय प्रॉफिट 3000। हमने इंटरेस्ट ऑन लोन अभी निकाला है, आईओएल लिख दे रहा हूं शॉर्ट फॉर्म में, आप स्कूल के पेपर में पूरा ही लिखकर आएंगे। हम लोगों ने अभी इंटरेस्ट ऑन लोन निकाला था, एक्स का कितना 3000, वाई का कितना 1800। अब देखो उल्टा हो गया केस, यहां पर क्या हो गया, हमारा इंटरेस्ट ऑन लोन एक्सपेंसेस ज्यादा हैं, प्रॉफिट कम है, तो यहां पर आ जाएगा लॉस, और लॉस कभी भी पीएल अप्रोप्रिएशन में ट्रांसफर नहीं किया जाता है, लॉस यहीं पर डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। तो चलो भाई टोटल लगाते हैं 4800, टोटल लगाते हैं 4800, लॉस को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया by loss transfer to X और वाई के बीच में। लॉस कितने का आ रहा है, लॉस आ रहा है 1800 रुपीस का, और वन इस टू टू के रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट करोगे तो आएगा 600 एंड 1200, 600 एंड 1200। ये केस बहुत इंपॉर्टेंट है, ये याद रखिएगा ये बात कि किस तरह से हम लोग ये प्रैक्टिस कर रहे हैं। आज का वीडियो अगर तुमने पूरा देख डाला है, इंटरेस्ट ऑन लोन में कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी, मैं बता रहा हूं तुम्हें दोनों केसेस। अभी तो केस नंबर 1 हम लोग पढ़ रहे हैं, उस केस नंबर 1 के अंदर भी 3 केसेस सॉल्व कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं और थर्ड केस पर आने जा रहे हैं बेटा। और थर्ड केस क्या है, हमको प्रॉफिट दे रखा है सेवेंटी, सॉरी हमें लॉस दे रखा है, यहां पे प्रॉफिट लिख दिया है, इसको मैं सही कर देता हूं, ये प्रॉफिट नहीं है, ये लॉस है।
ठीक है भाई, लॉस हमें दे रखा है 7500 रुपीस का। अब क्या करें भाई, लॉस हो चाहे प्रॉफिट हो, अगर इंटरेस्ट ऑन लोन देना है तो देना है, बिकॉज वो चार्ज होता है। तो भाई आओ देखते हैं, आओ देखते हैं। ये है हमारा पी एंड एल अकाउंट, यहां पर लिखा है टू लॉस, और लॉस कितने का दे रखा है अपने को, 7500 रुपीस का। फिर हम लोग लिखेंगे यहां पर to interest on loan, X का आया था 3000 और वाई का आया था 1800, अभी निकाला हुआ है। लगाएंगे टोटल, टोटल में कितना आ जाएगा, 7000 प्लस 3000 इज 10,000, 10,500, 11,500, 12,300 आ गया टोटल, 12,300 रुपए आ गया टोटल। और ये पूरा का पूरा लॉस ट्रांसफर कर दिया जाएगा पार्टनर्स के बीच में, by loss transfer to X और वाई के बीच में आ जाएगा ये लॉस 12,300। किस रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, उनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में वन इज टू टू के अंदर। तो ये आ रहा है 4100 एंड 4100 एंड दूसरे का आ रहा है 8200। प्लीज एक बार आप लोग भी चेक कर लीजिएगा, कहीं से कोई कैलकुलेशन मिस्टेक ना हो जाए। तो केस नंबर 1 यहां पर क्लियर है कि मैंने आपको बताया कि अगर किसी पार्टनर ने फर्म को लोन दिया है तो पार्टनर को इंटरेस्ट मिलेगा और वो इंटरेस्ट उसके लोन अकाउंट में शो करेंगे, और पार्टनर्स और on the on the basis of firm उसके लिए ये लॉस है और इस लॉस को पी एंड एल की डेबिट साइड पर लिखा जाएगा। क्या यहां तक तुमको तीनों केसेस समझ में आ गए कि जब प्रॉफिट ज्यादा होगा तब कैसे इंटरेस्ट ऑन लोन देंगे, प्रॉफिट कम होगा तो कैसे इंटरेस्ट ऑन लोन देंगे, और अगर लॉस होगा तो कैसे इंटरेस्ट ऑन लोन दिया जाएगा। खैर आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और अगले केस की तरफ मैं आ रहा हूं। अगला केस एकदम बेहतरीन केस है और जो मैं एक क्वेश्चन इसके ऊपर कराऊंगा, अगर आप वो कर लेते हैं तो आपका यहां तक सारी चीजें कवर हो जाने वाली हैं। अब मेरी बात सुनो, ठीक है। यहां पर क्या बताया, यहां पर मैंने बोला ये एक पार्टनर है और ये एक फर्म है। अब क्या किया है, ये फर्म ने लोन दिया है पार्टनर को, फर्म ने लोन दिया है पार्टनर को, तो पार्टनर इंटरेस्ट पे करेगा फर्म को। ठीक है, बात समझ में आ रही है। पार्टनर ने लिया है लोन, फर्म ने इनको दिया है लोन, तो ये पार्टनर इंटरेस्ट पे करेगा और इंटरेस्ट मिलना फर्म के लिए इनकम होता है, गेन होता है, इसलिए उसको पी एंड एल अकाउंट की क्रेडिट साइड पर दिखाया जाएगा और इसका दूसरा ट्रीटमेंट पार्टनर्स की कैपिटल अकाउंट के अंदर होगा। कैपिटल अकाउंट में एक ट्रीटमेंट और दूसरा treatment P and L account के अंदर, क्योंकि ये इनकम है इसलिए क्रेडिट साइड पर दिखा रहे होंगे। पिछले केस में treatment P and L account की डेबिट साइड पर और लोन अकाउंट के अंदर होता है, यहां पर treatment P and L account की क्रेडिट साइड पर और पार्टनर्स की कैपिटल या करंट अकाउंट के अंदर इसका ट्रीटमेंट हो रहा होगा।
शुरू करते हैं, एक एग्जाम्पल लेते हैं और आपको वो क्वेश्चन करके दिखाने जा रहे हैं। आइए देखिए कि क्या क्या चीजें बन रही हैं। ए और बी दो पार्टनर हैं, इनके बीच में रेशियो है थ्री इज टू टू का। ए की कैपिटल है 5 लाख और बी की कैपिटल है 3 लाख। साफ साफ उसके बाद क्वेश्चन में यह बोल रखा है कि A took a loan of rupees 1 lakh from the firm on July 1 2018 और यहां पर इंटरेस्ट ऑन लोन का रेट दे रखा है अपने को 12% पर एनम। तो चलो सबसे पहले इंटरेस्ट निकाल लेते हैं। इंटरेस्ट कितना आ रहा है मुझे ये बता दो, इंटरेस्ट कितना आ रहा है भाई? देख, लोन लिया है उसने 1 लाख रुपए का। ये लोन किसने लिया है? ए ने लोन लिया है, याद रखना। ए ने लोन लिया है, जुलाई में लिया है, तो जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी एंड मार्च, 9 मंथ्स का इंटरेस्ट चार्ज होगा और रेट कितना है? 12%। चलो भाई कर लेते हैं हम लोग फटाफट से सॉल्व। ये आ गया 9000। इंटरेस्ट कितना लगने वाला है? 9000 का इंटरेस्ट लगने वाला है। अब मैंने आपको बताया है इसका ट्रीटमेंट कैसे होगा। इसका पहला ट्रीटमेंट तो पी एंड एल अकाउंट में होगा। ये है पी एंड एल अकाउंट, ये है डेबिट साइड, ये है credit side. P and L account की किस साइड पर इसको रिकॉर्ड करेंगे? क्रेडिट साइड पर, बिकॉज फर्म के लिए ये एक तरह की इनकम है। तो यहां लिखेंगे by interest on A's loan. कितना इंटरेस्ट मिल रहा है? 9000। इसकी जर्नल एंट्री भी बना सकते हो ना। क्या एंट्री बनेगी यहां पर? Interest on A's loan account debit to P and L account. और दूसरा ट्रीटमेंट कहां करेंगे? दूसरा ट्रीटमेंट इसकी कैपिटल अकाउंट में किया जाएगा। लेट्स से दो पार्टनर्स हैं ना इस क्वेश्चन में, ए और बी। ए के अकाउंट से इंटरेस्ट ऑन लोन डिडक्ट करना है क्योंकि ए ने लोन लिया, तो यहां पर लिखेंगे टू इंटरेस्ट ऑन लोन और ए के अकाउंट से 9000 आप डिडक्ट कर लेंगे। इसकी एंट्री क्या होगी? A's capital account debit to interest on A's loan. समझ में आया तुमको इसका ट्रीटमेंट कैसे करना होगा? क्लियर है कि नहीं क्लियर? कोई यहां तक कोई तकलीफ आ रही हो, कोई परेशानी हो, या तुमको समझ में नहीं आया हो कोई भी टॉपिक या कोई भी इंडिविजुअल ट्रीटमेंट, तो आप जरूर से कमेंट सेक्शन में लिखें। और अगर आपको लगता है कि स्पार्टन्स हमारे साथ ज्वाइन करना चाहिए, जिसमें हम आपसे वन टू वन पर्सनली बात कर रहे होंगे, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जाकर एनरोल कर सकते हैं। So this is Shubham Jagdish, stay tuned to the channel. मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ। Bye bye.